दोस्तों, Indian human activities YouTube channel में आप सभी लोगों का मैं दिल से स्वागत करती हूँ। शुरू करने से पहले आपसे एक ज़रूरी बात बोलना है, जो लोग मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सब्सक्राइब कर लो, और जिस लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है उस लोगों का मैं दिल से धन्यवाद देती हूँ मेरे साथ और मेरे को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करती हूँ। तो आप देख सकते हो मैं ICAR जो Indian agriculture research institute Pusa new Delhi से स्थित है। इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर आप देख सकते हो। टेक्निकल CBT exam होगा, इसका एक ही एग्ज़ाम होगा, ओके, कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। एग्ज़ाम के बाद आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा। ये पब्लिश्ड हुआ है अठारह बारह दो हज़ार इक्कीस में। और देखते हैं क्या क्या यहाँ पर आप देख सकते हो। Competitive examination for recruitment technician T1 post at ICAR headquarters and ITS Research Institute 2021। तो ये लेवल टेक्नीशियन पोस्ट है, यहाँ पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, पे लेवल थ्री है, सेवन सीपीसी के, सीपीसी मैट्रिक्स के ICAR। तो यहाँ पर सैलरी कितना होगा ये नहीं बोला है, ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है। और इसका submission offline application starts on अठारह अठारह दिसंबर, आज से ही एप्लीकेशन शुरू हुआ है, आज से ही एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है, आज से ही एप्लीकेशन ऑनलाइन एप्लीकेशन करना होगा आपका। और last date and time reception on application, last date दस जनवरी 2022 बारह बजे ट्वेल्व पी एम। तो लास्ट डेट ऑफ टाइम देख सकते हो आप, एक ही है। तो बिटवीन इसका जो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन होगा CBT, date of online objective type examination CBT, उसका between twenty five January to twenty five twenty five January to five February two thousand twenty two, वो 25 जनवरी से लेके 5 फरवरी आपको एग्ज़ाम होने का चांस है। टेंटेटिव डेट है, ये हो भी सकता है बिटवीन कोविड सिचुएशन का जो पेंडेमिक सिचुएशन है वो हट जाएगा तो आपका एग्ज़ाम भी इस टाइट डेट में हो जाएगा। तो subject online computer based, subject to change, online computer based. तो ये यहाँ पर गलत हो गया था, यहाँ पर सब गलत नहीं, ये दो स्टार मार्क देके यहाँ पर बोल दिया गया है ये है ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। और उसके बाद वैकेंसी एनेक्सस आप देख सकते हो, वैकेंसी छः सौ इकचालीस पोस्ट पे 641 पोस्ट पे वैकेंसी निकला है। यूआर के लिए दो सौ छियासी है, ईडब्ल्यूएस के लिए इकसठ है, एससी के नाइन्टी थ्री है, एसटी सिक्सटी एट है, ओबीसी हंड्रेड थर्टी थ्री है, एक्स सर्विसमैन के लिए आठ है और reserve personnel with backward disability के छः है और यहाँ पर जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के उसके लिए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर कोई age limit, age limit minimum 18 से 30 साल का कैंडिडेट आप अप्लाई कर सकते हो। एज आपको काउंट किया जाएगा 10 जनवरी 2022। आपको कुछ छोड़ भी दिया जाएगा ऐसे से 50 years old serving regular employ, जो एम्प्लॉय है उसका आईसीएआर उसका 58 इयर्स तक अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आपको कुछ इन कैसे मिनिमम एज लिमिट आपको छोड़ छोड़ दे के 58 ईयर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको कैंडिडेट का और कुछ कुछ है यहाँ पर वो दिखाना है आपको। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपको ये application fee details, application fee आपको कैटेगरी वाइज है। ये एक नंबर पे U R, O B C, N C L, N C L, E W S, ठीक है। एग्ज़ाम फीस सेवन हंड्रेड रुपीज़ आपको लगने वाला है, सात सौ रुपया एग्ज़ाम फ़ी देना होगा आपको। और रजिस्ट्रेशन फ़ी तीन सौ रुपया, तो रजिस्ट्रेशन फ़ी आपको तीन सौ रुपया देना है। टोटल एक हज़ार रुपया, वन थाउजेंड रुपीज़ आपको देना है। दो नंबर पे है woman, schedule caste, schedule tribe, ex serviceman, person with backward disability candidate को एग्ज़ाम फ़ी नहीं देना होगा, नील है। रजिस्ट्रेशन फीस आपको तीन सौ रुपया देना होगा। टोटल तीन सौ रुपया आपको पे करना होगा जो S C S T O B C, S C S T woman candidate है उसके लिए। और ये तो बहुत ही नाइंसाफ़ी है स्टूडेंट के, एक हज़ार रुपया भाई कौन लेता है। तो जो भी है उसने सिलेक्ट किया है तो आपको पे करना ही पड़ेगा। तो तीन सौ रुपया मत यहाँ पर तीन सौ रुपया नहीं करके यहाँ पर भी एक हज़ार रुपया कर देना चाहिए था। किसी ये तीन सौ रुपया छोड़ देने से क्या होता है। तो जो भी है आप फॉर्म फिलअप कर देना। ये बहुत ही एक है महत्वपूर्ण एक, ये बहुत ही ज़्यादा ऑल ओवर इंडिया पे है। ये बहुत बड़ा सेंट्रल गवर्नमेंट का एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है। और यहाँ पर के examination for wrong answer one fourth, एक फोर चार क्वेश्चन का चार क्वेश्चन का गलत आंसर जीरो पॉइंट टू फाइव होगा और वन फोर्थ इसका रॉन्ग होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो qualify marks written test CBT percent forty percent है, फोर्टी परसेंट है और यूआर के लिए thirty percent, S C O B C N C L के ट्वेंटी फाइव परसेंट एन होगा। उसके बाद आपको देखना है उसके बाद आपको इंस्ट्रक्शन फॉर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन पे क्या क्या है आपका सब कुछ जब एग्ज़ाम आप क्लियर कर लोगे उसके बाद एक्स क्वालिफिकेशन जो आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद मेडिकल हो के बाद आपको ज्वाइनिंग हो जाएगा। एक ही एग्ज़ाम होगा, एक ही एग्ज़ाम और टेंथ बेसिस का एक ही एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा। मेडिकल और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होके आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा। तो और ये जो वेबसाइट है, वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप डायरेक्ट वेबसाइट का जाके फॉर्म फिलअप कर लेना, कहीं या हुआ भटकना नहीं पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा है, वहाँ से डाउनलोड जाके साइट पे आके जाना। उसके बाद रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन करने के बाद रजिस्ट्रेशन आपको इस ऐप पे करना होगा। आपको एक आईडी और पासवर्ड आपका मोबाइल नंबर पे भेज दिया जाएगा एसएमएस के तहत। और उसके बाद आपको सही से ईमेल और आपका एक वर्किंग ईमेल भी देना है। ईमेल आपको जब रजिस्ट्रेशन करना करोगे, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको ईमेल पे नहीं आएगा, आपको फ़ोन पे, आपको फ़ोन पे एक एसएमएस आएगा। एसएमएस के अंदर उसका आईडी, आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड भी रहेगा उस एसएमएस के अंदर। उस पासवर्ड को आप चेंज कर लेना और उसके बाद आप चेंज नहीं भी कर सकते हो, उस पासवर्ड को रख भी सकते हो और उसके भी चेंज भी कर सकते हो। तो चेंज करना बहुत ही ये अच्छा होता है। और उसके बाद स्टेप टू फिलिंग सब कुछ देके आपको, आपको क्या क्या देना है। आपको S C, O B C, S C, S T candidate है तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा हंड्रेड के बी के अंदर। और आपको मैट्रिकुलेशन टेंथ का मार्कशीट, मार्कशीट नहीं सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा हंड्रेड के बी के अंदर। आपका छवि एक हंड्रेड के बी का पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड करना है और हंड्रेड के बी का एक सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। इतना ही अपलोड करना है और कुछ नहीं अपलोड करना है। और आप S T, S T, S C, S T हो तो वोमेन कैंडिडेट हो और बैकवर्ड क्लासेस से हो तो आपको तीन सौ रुपया फ़ी पेमेंट करना होगा। S B I online credit card से अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। और नहीं हो तो आपको एक हज़ार रुपया कटना होगा। और उसके बाद इतना सारा यहाँ पर देख सकते हो। और फ़ोटो दो सौ डी पी आई का हंड्रेड के बी का मैंने बोल दिया था। और उसके बाद ट्वेल्थ भी यहाँ पर ट्वेल्थ का जो है सब कुछ देना हो, क्वालिफिकेशन टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन दे सकते हो, बट आपको टेंथ का मार्कशीट ही अप्लाई सर्टिफिकेट भी ही आपको अपलोड करना है। यहाँ पर एक हंड्रेड के बी के अंदर रहना होगा उसका साइज। और आपको इस नोटिफिकेशन मेरा डिस्क्रिप्शन में पड़ा है और लिंक पे जाए और डाउनलोड कर लीजिए और अच्छी से उसका देख लीजिए। और, और कुछ नहीं है, इतना ही था, इतना ही था आज का वीडियो। फिर मिलते हैं दूसरे एक वीडियो पे। धन्यवाद। अच्छा रहिए, दूसरों को अच्छा रखने पे आप ज़रूर हेल्प करिए। और मिलते हैं फिर एक वीडियो में। धन्यवाद।